वेगा बढ़ रहा है अभी एंड उसके लिए एट the money के प्राइसेस बहुत ज़्यादा फास्ट बढ़ते हैं। फाइनेंस निफ्टी का आज एक्सपायरी है। एक्सपायरी के दिन प्राइस एक्शन जो है यहाँ पे ट्रैप करते हुए बुलिश प्राइस एक्शन बना रहा है। अगर इस रेड कैंडल के हाई को, अगर इस बीरिश कैंडल के हाई को अगर तोड़ देता है तो मार्केट बहुत अच्छा Momentum दे सकता है। यहाँ पे मैंने दो लॉट एंट्री किए हैं। एक्सपायरी है आज, मंगलवार का दिन है,
तो एक
बढ़िया सा Momentum आया है एंड ये Momentum सस्टेन होने जैसा है। ओके, तो ये सस्टेन होने जैसा कैंडल भी क्लोज बुलिश दे रहा है। ये सब लोग ट्रैप हो चुके हैं। ट्रैप जो ट्रेडर है वो अपना पोजीशन स्क्वायर ऑफ करने की कोशिश करेंगे एंड यहाँ पे बाय करेंगे। मतलब पहले सेल किया तो अभी बाय करेंगे और मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाएगा। थोड़ा सा जो इन the money था पहले उसके प्राइस थोड़ा फास्ट ऊपर बढ़ रहे हैं comparative at the money. Sustain कर सकता है। अगर हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में बात करते हैं तो पहले दो कैंडल को ब्रेकआउट दे दिया है एंड ये जो फॉल्स ब्रेकआउट देखने को मिला है तो ये सस्टेन हो सकता है, तो हम देखेंगे। पाँच मिनट के कैंडल को लो को फॉल्स ब्रेकआउट देखने को मिला। यहाँ पे लगभग जो पोजीशन है वो निगेटिव चला जाता है, मतलब नो लॉस नो प्रॉफिट के आसपास चला जाता है। तो एक हज़ार जो है वो फियर ऑफ मिसिंग आउट में आते हैं ट्रेडर्स। अब यहाँ पे देखते हैं तो एक अच्छा सा Momentum वाला कैंडल कंटिन्यू हो रहा है। अभी भी एक कैंडल बुलिश है। ओके, क्लोज जो है अभी भी बुलिश में ही दे रहा है। जो सफ़ेद कलर दे रहा है वो ग्रीन कैंडल है, मतलब बुलिश है, एंड जो रेड है वो बेरिश है। बेरिश यानी कि नीचे जाने वाला ट्रेंड दर्शाता है। नौ बज के छब्बीस मिनट को एक लिया, अट्ठाईस मिनट को दूसरा लिया। यहाँ पे सस्टेन नहीं हो रहा था, जो मूव है वो कंटिन्यूस नहीं हो रहा था, तो मैंने यहाँ पे एग्जिट कर दिया है। अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो ये weekly CPR and daily CPR के बाहर क्लोज सक्सेसफुली नहीं दे रहा था जल्दी, तो यहाँ पे आ, तो जो मार्केट सस्टेन नहीं हो रहा था तो मैंने यहाँ पे पोजीशन क्लोज कर दिया है। Thank you very much friends. Video अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।